Assalamu alaikum. Hope you all are fine. Okay, today we are going to start our new chapter, coordination and control. Okay, what is coordination and control? मैंने आपको बताया था homeostasis means regulation and maintenance. Body के अंदर हर चीज़ की रेगुलेशन और मेंटेनेंस रखना, उसको एक ऑप्टिमम लेवल पर रखना, उसको मेंटेन रखना, this is called homo homeostasis. जब भी होम्योस्टेसिस हमारे पास डिसबैलेंस होगा, मीन्स डिस्टर्ब होगा, कोई भी चीज़ ज़्यादा बढ़ जाएगी या कोई भी चीज़ बहुत ज़्यादा कम हो जाएगी। अब उस होम्योस्टेसिस को मेंटेन रखने के लिए ब्रेन अपना फंक्शन परफॉर्म करेगा। तो how brain coordinate with the unstable situation. ये जो अनस्टेबल सिचुएशन हुई है, जो होम्योस्टेसिस हमारे पास जो है वो डिस्टर्ब हुआ है, इसको मेंटेन रखने के लिए ब्रेन किस तरह हमारे पास कोऑर्डिनेट करेगा और किस तरह उसको कंट्रोल करेगा, this means coordination and control. Okay, coordination and control किस तरह जो है वो <clears throat> कंट्रोल होता है और किस तरह मेंटेन होता है, उसके लिए हम कुछ टर्मिनोलॉजीज देखते हैं। First is stimuli. The change in the environment to which living organism respond are called stimuli. कोई भी एक्स्ट्रा एक्सटर्नल फैक्टर जो कि एनवायरनमेंट में चेंज ला रहा है और मेरी बॉडी को डिस्टर्ब कर रहा है, तो उसको हम स्टिमुलाई कहते हैं। ठीक है, for example heat, cold, sound, smell, taste, touch, pressure, gravity, water, ये सारी चीज़ें मेरी बॉडी को डिस्टर्ब कर सकती हैं, मेरे बॉडी के इंटरनल एनवायरनमेंट को और होम्योस्टेसिस को डिस्टर्ब कर सकती हैं, तो उसको हम स्टिमुलाई कहेंगे। Living organism respond to stimuli in the form of body movements. अब जब स्टिमुलाई हमारी बॉडी में आता है तो हमें हमारा जो बॉडी है, हमारा जो ब्रेन है, उसको रिस्पॉन्स देता है और उस चेंजेस को कंट्रोल करता है। Okay, what is coordination? For a proper response to a stimulus, many organisms in the body should work together. The working together of the virus, uh, various organs in an organism to produce a proper response to a stimulus is called coordination. Body के अंदर जो भी चेंजेस आते हैं <clears throat> स्टिमुलस की वजह से और मेरा होम्योस्टेसिस जो है डिस्टर्ब हो जाता है, और जब तो उसको मेंटेन रखने के लिए जो ब्रेन फंक्शन परफॉर्म करता है उसको हम कोऑर्डिनेशन कहते हैं। अब कोऑर्डिनेशन हमारे पास बहुत सारी टाइप्स की होती हैं और बहुत सारे ऑर्गन्स को परफॉर्म करते हैं। नर्वस सिस्टम परफॉर्म करता है कोऑर्डिनेशन को, एंडोक्राइन सिस्टम परफॉर्म करता है। Nervous system means brain and spinal cord, और endocrine system means hormonal control. ठीक है, इस तरह प्लांट हार्मोन्स और फाइटो हार्मोन्स भी होते हैं जो कि प्लांट के अंदर डिस्टर्ब होम्योस्टेसिस को कंट्रोल करते हैं। Coordination in animals. In animal, control and coordination is done by the nervous system and endocrine system. The nervous system consists of brain, spinal cord and the nerves. Okay, अब ये किस तरह रिसीव होती हैं, मतलब जो चेंजेस मेरी बॉडी के अंदर आ रही हैं, जो होम्योस्टेसिस मेरा डिस्टर्ब हो रहा है, अब वो किस तरह रिसीव होगा, वो ब्रेन तक किस तरह पहुंचेगा और फिर ब्रेन किस तरह कमांड देगा। इसमें कुछ हमारे पास रिसेप्टर्स होते हैं, इफेक्टर्स होते हैं, सेंसरी नर्व्स और मोटर नर्व्स होते हैं जो कि इसको कंट्रोल करते हैं।
अच्छा, तीन ऑर्गन्स हमारे पास होते हैं जो इसमें हेल्प करते हैं। एक होते हैं receptors, then effectors, sensory nerves and motor nerves. Nerves तो अलग आती हैं, लेकिन तीन हमारे पास जो आते हैं वो आते हैं रिसेप्टर्स, सेंट्रल नर्वस सिस्टम और इफेक्टर्स। ठीक है, यहाँ पे हम कुछ देखते हैं, अभी आगे मैं आपको कंटिन्यू करूंगा। The nervous system is a very important in helping to maintain the homeostasis of the body. Nervous system बहुत इंपॉर्टेंट होता है ताकि मेरी बॉडी का जो होम्योस्टेसिस है वो मेंटेन हो सके। A series of sensory receptors work with the nervous system to provide the information about the changes in the both the internal and external environment. कुछ सेंसरी रिसेप्टर्स होते हैं मेरी बॉडी के अंदर जो कि इसको डिटेक्ट करते हैं जो हमारे पास होम्योस्टेसिस जो है वो डिस्टर्ब हुआ है, और फिर उसके साथ वो फंक्शन परफॉर्म करते हैं ताकि मेरी बॉडी का होम्योस्टेसिस वापस से मेंटेन हो सके। The human nervous system is a complex of interconnected system in which large systems are comprised of small systems, each of which have the specific structures with specific functions. Summary of the function of nervous system. <clears throat> Nervous system के फंक्शंस क्या क्या होते हैं? Control of the internal environment. Nervous system works with the endocrine system. Nervous system हमारा इंटरनल एनवायरनमेंट कंट्रोल करता है with the help of nervous system और एंडोक्राइन सिस्टम। एंडोक्राइन सिस्टम मैंने आपको बताया हार्मोनल सिस्टम। फॉर एग्जांपल अगर मेरी बॉडी के अंदर इंसुलिन की इम्बैलेंस हो जाएगी, इंसुलिन बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा, सॉरी नॉट इंसुलिन, शुगर, मेरी बॉडी के अंदर बहुत सारी शुगर अगर इंक्रीज हो जाएगी तो शुगर इंक्रीज होने की वजह से सिग्नल जाएंगे ब्रेन के पास, तो ये ब्रेन के पास जो सिग्नल जाना है यहाँ पे वो नर्वस सिस्टम फंक्शन कर रहा है, और वो नर्वस सिस्टम जो ब्रेन है मेरा फिर कमांड देगा इंसुलिन को कि वो रिलीज हो और रिलीज होने के बाद उस ग्लूकोज को मेंटेन कर सके। तो इस तरह यहाँ पे इंसुलिन मीन्स हार्मोन और हार्मोन मीन्स एंडोक्राइन सिस्टम भी इन्वॉल्व है। Voluntary control of the movement control करता है नर्वस सिस्टम। वॉलंटरी कंट्रोल मैंने आपको बताया था वो कंट्रोल जो मैं अपनी मर्जी से कर सकता हूँ। Programming of spinal cord reflexes, जो स्पाइनल कॉर्ड से रिफ्लेक्सेस निकलती हैं, फंक्शंस कमांड्स निकलते हैं, उसको कंट्रोल करता है। Assimilation of experiences necessary for memory और लर्निंग, जो मेरा ब्रेन मेमोरी करता है, लर्निंग करता है, दूसरे फंक्शन परफॉर्म करता है, वो भी कौन कंट्रोल करता है? नर्वस सिस्टम कंट्रोल करता है। Here we have the diagram of nervous system, here we have the brain, here we have the spinal cord, और स्पाइनल कॉर्ड में से बहुत सारी नर्व्स निकल रही हैं जो कि मेरी पूरी बॉडी में स्प्रेड हुई हैं थ्रू आउट द बॉडी। ठीक है। Organization of nervous system. <clears throat> Nervous system is of two types, central nervous system and peripheral nervous system. Central nervous system में हमारे पास ब्रेन होता है और स्पाइनल कॉर्ड होती है, और पेरिफेरल नर्वस सिस्टम में हमारे पास स्पाइनल कॉर्ड से निकलने वाली नर्व्स जो कि पूरी बॉडी में जा रही हैं, that is called peripheral nervous system. यहाँ पे मेरे पास जो ब्रेन है और स्पाइनल कॉर्ड है, this is a central nervous system का पार्ट। ठीक है। पेरिफेरल नर्वस सिस्टम क्या होता है? इस नर्व स्पाइनल कॉर्ड से जो नर्व्स निकल रही हैं और मेरी पूरी बॉडी में स्प्रेड हो रही हैं, इसको हम पेरिफेरल नर्वस सिस्टम कहते हैं। पेरिफेरल नर्वस सिस्टम में हमारे पास दो पार्ट्स होते हैं, एक सेंसरी और एक मोटर। सेंसरी पार्ट मीन्स वो स्टिमुलाई, वो डिस्टर्बेंस जो मेरी बॉडी डिटेक्ट कर रही है, चाहे वो ग्लूकोज का बढ़ना हो या ग्लूकोज का कम होना हो, इस तरह से किसी भी कैल्शियम का बढ़ना, आयरन का बढ़ना या किसी भी दूसरी चेंजेस आना, स्टिमुलस का आना, जो उसको डिटेक्ट कर रही हैं, वो वो पार्ट है सेंसरी पार्ट। फिर उसके बाद सिग्नल जाते हैं ब्रेन के पास, ब्रेन उसको कमांड देता है कि अब आप ये काम करो, तो जो मेरा बॉडी पार्ट वो काम फंक्शन परफॉर्म करता है उसको हम कहते हैं मोटर पार्ट। ठीक है। अब मोटर पार्ट में दो पार्ट होते हैं, एक सोमैटिक होता है और एक ऑटोनॉमिक नर्वस सिस्टम होता है।
पेरिफेरल नर्वस सिस्टम के जो मेन दो पार्ट्स हैं वो एक है सोमैटिक नर्वस सिस्टम और एक है autonomic nervous system. Somatic nervous system वो नर्वस सिस्टम जो कि मैं अपनी विश और विल के मुताबिक कर सकता हूँ, मतलब वो फंक्शन जो अपनी मर्जी से करूँगा वो सोमैटिक नर्वस सिस्टम कंट्रोल करेगा, और वो फंक्शन जो ऑटोमेटिकली बॉडी के अंदर हो रहे होंगे उसको ऑटोनॉमिक नर्वस सिस्टम कंट्रोल करेगा। फर्दर ऑटोनॉमिक नर्वस सिस्टम की दो टाइप्स होती हैं, दैट इज सिंपैथेटिक सिस्टम और एक पैरासिम्पैथेटिक सिस्टम। जो नॉर्मली कंडीशन में, मेरी रेस्टिंग कंडीशन में जो फंक्शन परफॉर्म हो रहा है इनसाइड माई बॉडी और वो ऑटोमेटिकली परफॉर्म हो रहा है, that is called parasympathetic nervous system. और वो फंक्शन जो इमरजेंसी सिचुएशन में परफॉर्म होगा, जैसे कि हैवी एक्सरसाइज, एक्सरसाइज के वक्त मेरे इंटरनल टेम्परेचर और बहुत सी चीज़ें जो है वो डिसबैलेंस हो जाएंगी, होम्योस्टेसिस डिसबैलेंस हो जाएगा, ब्लड का प्रेशर बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा, तो उस दौरान जो नर्वस सिस्टम काम करता है वो सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम होता है। फाइट के दौरान, फियर के दौरान या फिर किसी टेंशन के दौरान जो नर्वस सिस्टम काम करेगा वो सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम काम करता है, ताकि मेरी जो डिस्टर्ब होम्योस्टेसिस है उसको मेंटेन कर सके। Here is the diagrammatical representation. यहाँ पे हमारे पास मसल फाइबर है, ठीक है, मसल फाइबर मीन्स मेरा मसल है। अब उस मसल पे अगर कोई एक्सटर्नल स्टिमुलाई आएगा, मतलब कोई एक्सटर्नल फैक्टर आएगा, कोई पिन चुभ गई या कोई टेम्परेचर ज़्यादा मेरे हाथ पे लग गया, तो फॉरन सिग्नल जाएंगे with the help of nerves to the spinal cord. Spinal cord में जाने के बाद वो सिग्नल कहाँ जाएंगे? ब्रेन के पास, और ब्रेन के मोटर कॉर्टेक्स के एरिया पे जाएंगे, जहाँ से वो हमें गाइड करेगा, मेरी बॉडी को गाइड करेगा कि अब हमें क्या करना चाहिए। Nervous system pathway of transmission, कि नर्वस सिस्टम में जो पाथवे होते हैं, जिन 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 रास्तों के ज़रिए, जिन जिन पाथवे के ज़रिए हमारा बॉडी नर्वस सिस्टम कोऑर्डिनेट करता है, वो कौन कौन से होते हैं? First we have the receptor, then we have the central nervous system, then we have the brain. कोई भी स्टिमुलाई आएगा और स्टिमुलाई मेरी बॉडी को अफेक्ट करेगा, चाहे वो एक्सटर्नल स्टिमुलाई हो चाहे वो इंटरनल स्टिमुलाई हो। एक्सटर्नल स्टिमुलाई मतलब कोई भी पिन चुभ गई या कोई गर्म चीज़ मेरे हाथ में लग गई या मैं एकदम से गिर गया, जैसे एक्सटर्नल स्टिमुलाई। इंटरनल स्टिमुलाई मतलब किसी भी चीज़ का चेंज हो जाना, उसकी क्वांटिटी या तो इंक्रीज हो जाना, हो जाना या फिर डिक्रीज हो जाना, ग्लूकोज का बढ़ जाना, ग्लूकोज का कम हो जाना, कैल्शियम का बढ़ जाना, कैल्शियम का कम हो जाना, तो ये जो चेंजेस होंगी दिस आर इंटरनल स्टिमुलाई। तो कोई भी स्टिमुलाई जैसे बॉडी पे आएगा तो रिसेप्टर्स उसको रिसीव करेंगे। मेरी बॉडी के हर पार्ट में, चाहे वो आउटर पार्ट हो चाहे वो इनर पार्ट हो, स्टमक हो, हार्ट हो या मेरे हैंड्स हो, वहाँ पे एक सेंसरी ऑर्गन्स मौजूद होते हैं जिनको हम रिसेप्टर कहते हैं, वो इस चेंज को रिसीव करेंगे। इस चेंज को रिसीव करने के बाद फॉरन मैसेज सेंड करेंगे to the nervous system, brain के पास। ब्रेन फिर उसको कमांड देगा बॉडी को, किसको कमांड देगा? इफेक्टर्स को। इफेक्टर्स भी मेरे मसल्स के अंदर होते हैं, ग्लैंड्स के अंदर होते हैं, ये पूरी बॉडी में इफेक्टर मौजूद होंगे कि अब आप ये फंक्शन परफॉर्म करो। फॉर एग्जाम्पल मेरी बॉडी के अंदर ग्लूकोज का लेवल बहुत ज़्यादा बढ़ गया, ग्लूकोज के लेवल बढ़ने की वजह से ग्लूकोज का इंक्रीज लेवल एक तरह से स्टिमुलस के तौर पे काम करेगा। अब मेरी बॉडी के ब्लड जो है उसमें रिसेप्टर्स मौजूद हैं, ब्लड वेसल्स के अंदर रिसेप्टर मौजूद हैं, तो जब ग्लूकोज की कंसंट्रेशन बढ़ जाएगी तो रिसेप्टर उस चीज़ को रिसीव कर लेंगे और सिग्नल सेंड करेंगे to the brain, that is central nervous system. Central nervous system क्या करेगा? कमांड सेंड करेगा टू द इफेक्टर। इफेक्टर क्या है मेरे? इंसुलिन। इंसुलिन को कमांड सेंड करेगा कि अब आप इंसुलिन की प्रोडक्शन बढ़ा दो, सिक्रीशन बढ़ा दो ताकि ग्लूकोज के लेवल को कम कर सको। तो this is example of nervous system pathway. <clears throat> Okay, here's another example. Here's my skin. अब स्किन पे कोई भी एक्सटर्नल स्टिमुलाई आएगा, अफेक्ट करेगा, तो सिग्नल्स फौरन कहाँ जाएंगे? स्पाइनल कॉर्ड के पास और ब्रेन के पास जाएंगे। जिस पाथवे से जाएंगे उसको हम अफेरेंट पाथवे कहेंगे। ए फॉर अफेरेंट पाथवे, मतलब अफेरेंट नर्व के जरिए जाएंगे तो उसको अफेरेंट पाथवे कहेंगे। उसके बाद ब्रेन कमांड सेंड करेगा मेरे मसल्स को कि अब आप ये फंक्शन परफॉर्म करो, तो वो जाएंगे इफेरेंट नर्व के जरिए और उसको हम कहेंगे इफेरेंट पाथवे। अच्छा जी, <clears throat> neurons, structure, types and function. What are the neurons? <clears throat> Neurons are the basic structure and functional unit of central nervous system. जिस तरह हमारी बॉडी हर तरह के सेल से बनी हुई है, तो न्यूरॉन्स भी एक तरह के सेल्स हैं जो कि नर्वस सिस्टम के सेल्स हैं, ठीक है। न्यूरॉन्स, न्यूरॉन में तीन पार्ट्स होते हैं, cell body, dendrites and axons. <clears throat> Here is a diagram of <clears throat> neuron. यहाँ पे हमारे पास ये इसका जो पार्ट है ये सेल बॉडी है, ये सेल बॉडी है, इसके जो हेयर लाइक स्ट्रक्चर निकल रहे हैं ये डेंड्राइट्स हैं, और ये जो इसका टेल है इसको हम एक्सॉन कहते हैं। अब इन द सेल बॉडी यहाँ पे हमारे पास न्यूक्लियस मौजूद होंगे, सेल बॉडी से डेंड्राइट्स निकल रहे होंगे जो थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर्स हैं। यहाँ पे एक्सॉन है, एक्सॉन के ऊपर एक कवरिंग है जिसको हम माइलिन शीट कहते हैं, लिपोप्रोटीन से बनी हुई होती है, और आखिर में एक्सॉन टर्मिनल्स होंगे। अब सारे न्यूरॉन्स आपस में इंटरकनेक्टेड होते हैं, जैसे कि पहला वाला न्यूरॉन इसके साथ कनेक्ट है और ये वाला न्यूरॉन अगले वाले के साथ कनेक्ट होगा। तो जो पिछले वाले न्यूरॉन का एक्सॉन टर्मिनल होगा, ये एक्सॉन टर्मिनल जो पिछले वाले न्यूरॉन का होगा वो अगले वाले न्यूरॉन के डेंड्राइट्स के साथ अटैच हुआ हुआ होगा, ठीक है। और डेंड्राइट्स के साथ अटैच होने के बाद फिर जो ये वाला न्यूरॉन होगा इसका एक्सॉन टर्मिनल अगले वाले डेंड्राइट के साथ अटैच हुआ होगा। तो इस तरह बहुत सारे न्यूरॉन्स आपस में एक दूसरे के साथ इंटरकनेक्टेड होते हैं ताकि सिग्नल्स आ जा सकें। तो ये न्यूरॉन्स ही होते हैं, ये नर्व्स ही होती हैं जो कि सिग्नल्स लेके जाती हैं from my receptors to the central nervous system and from the central nervous system to the effectors. <clears throat> यहाँ पे again we have the structure of neuron. First इसको कंप्लीट कर लेते हैं। Cell body, the main processing center of the cell is called cell body. Dendrite, the thin branching extension of the cell body that conduct nerve impulses towards the cell body. ठीक है, डेंड्राइट्स क्या होते हैं? थिन एक्सटेंशन होती हैं सेल बॉडी की, हेयर लाइक स्ट्रक्चर जो कि नर्व इंपल्स को कंडक्ट करती हैं। अगले वाले न्यूरॉन से जो नर्व इंपल्स आ रही होगी इसको कंडक्ट करके आगे ट्रांसफर करेंगी। Axons, a single branch which conduct nerve impulses away from the cell body. Axon क्या होता है? There is a tail which is called axon, जो कि सेल बॉडी में से आने वाली इंपल्सेस को जो कि डेंड्राइट लेके आएगा उसको अगले न्यूरॉन में शिफ्ट करेंगी। <clears throat> Myelin sheath and neurilemma are the covering. Axon को जो कवरिंग दी हुई होती है वो माइलिन शीट ने दी हुई होती है। न्यूरॉन्स इंपल्स ट्रांसमिशन में हेल्प करते हैं। Terminal end fibers are located at the end of the axon. They transmit impulses leaving the neuron across the synapse at the next neuron.
एक्सॉन <clears throat> के एंड पे हमारे पास कुछ ब्रांचेज होती हैं, उसको हम टर्मिनल ब्रांचेस कहते हैं, एक्सॉन टर्मिनल कहते हैं। वो आने वाली इंपल्स को ट्रांसमिट करती हैं from one neuron to the another neuron. वो एरिया जहाँ पे एक न्यूरॉन का एक्सॉन टर्मिनल अगले वाले न्यूरॉन के डेंड्राइट्स के साथ अटैच है, लाइक this. पुराने वाले न्यूरॉन का एक्सॉन टर्मिनल अगले वाले डेंड्राइट्स के साथ अटैच है, उस अटैचमेंट के एरिया को हम कहते हैं synapse. Nerve cells, neuron is a structure and function unit of nervous system, जिसमें मैंने आपको बताया it has a cell body also called cyton, और इसको सोमा भी कहते हैं, कंटेन न्यूक्लियस एंड साइटोप्लाज्म। उसके अंदर साइटोप्लाज्म होता है लाइक दिस। यहाँ पे आप देखोगे सेल बॉडी के अंदर दिस आर साइटोप्लाज्म और बीच में इसका न्यूक्लियस है। It has a several branches structure called dendrites. इसके कुछ ब्रांचिंग स्ट्रक्चर होते हैं जिसको हम डेंड्राइट्स कहते हैं। It is a long nerve fibre called axon. एक नर्व फाइबर होता है एक्सॉन का, which is covered by the protective covering called myelin sheath, और उसको हम माइलिन शीट कहते हैं। The area between the one two neurons के जंक्शंस को हम साइनेप्स कहते हैं। एक न्यूरॉन अगले वाले न्यूरॉन के साथ अटैच हुआ होगा तो जिस एरिया पे वो अटैच हुआ होगा उसको हम साइनेप्स कहेंगे। Message passes through the nerve cell in the form of chemical and electrical signals. जो मैसेज पास होते हैं न्यूरॉन्स के जरिए, जो भी एक्सटर्नल स्टिमुलाई की वजह से मैसेज आ रहे हैं, वो या तो हार्मोन्स की शक्ल में होते हैं, केमिकल्स की शक्ल में होते हैं, या फिर इलेक्ट्रिकल सिग्नल्स की शक्ल में होते हैं। उनको हम नर्व इंपल्सेस कहते हैं। The dendrites receive the information and start the chemical reaction which produce electrical impulses which passes through the axon. Here we have the another diagram of neuron. यहाँ पे इसकी सेल बॉडी है जिसके अंदर न्यूक्लियस है और यहाँ पे साइटोप्लाज्म है। इस सेल बॉडी में से हमारे पास बहुत सारे हेयर लाइक स्ट्रक्चर्स निकल रहे हैं जिसको हम डेंड्राइट्स कहते हैं, जो कि पिछले वाले न्यूरॉन से सिग्नल्स को रिसीव करते हैं। सिग्नल को रिसीव करने के बाद इस सोमा में भेजेंगे और सोमा फिर उसको फर्दर एक्सॉन में भेजेगा। Axon is a tail which have the terminal branches called axon terminal, और इसके अलावा इसके ऊपर एक कवरिंग भी होती है, इसको हम माइलिन शीट कहते हैं। Here we have the another structure of neuron. यहाँ पे देखो इसका <clears throat> ये सेल बॉडी है, इसको हम सोमा कहेंगे, बीच में न्यूक्लियस होगा, चारों तरफ साइटोप्लाज्म होगा। The extension are called dendrites, इसको हम एक्सॉन कहेंगे। लास्ट में हमारे पास एक्सॉन टर्मिनल होगा। बीच में जो इंसुलेशन होती है, कवरिंग होती है, उसको हम माइलिन शीट कहते हैं। अच्छा, myelin sheath is not continuous. Myelin sheath जो है वो एक कंटिन्यूस लेयर नहीं होती बल्कि सेगमेंट्स में होती है, और इन सेगमेंट्स के बीच में जो एरिया खाली बचेगा उसको हम कहेंगे नोड ऑफ रेनवियर। क्या कहेंगे? Node of Ranvier. Three types of neurons. अब इस न्यूरॉन्स के हमारे पास थ्री टाइप्स होती हैं। एक होती है <clears throat> efferent motor neurons, afferent sensory neurons और एक होती है इंटर न्यूरॉन्स। सेंसरी न्यूरॉन्स क्या होती हैं? Uh, sensory neurons carry the information from sensory receptors to the central nervous system. Sensory neurons मेरी बॉडी में मौजूद होंगी। अब जो स्टिमुलस आया था और उसने मेरी बॉडी को अफेक्ट किया था तो उसको किसने रिसीव किया? रिसेप्टर्स ने रिसीव किया। वो रिसेप्टर से रिसीव करने के बाद जो सिग्नल्स मेरे ब्रेन तक जाएंगे उनको लेके जाएंगी सेंसरी न्यूरॉन्स। इसलिए इनका नाम सेंसरी रखा गया है क्योंकि स्टिमुलस को रिसीव करेंगी। तो they carry the information from sensory receptors to the central nervous system. उसके बाद जब सिग्नल मेरे ब्रेन के पास पहुँच जाएँगे तो ब्रेन में हमारे पास होंगी inter neurons. Inter neurons carry and process sensory information. Brain के अंदर मौजूद जो न्यूरॉन्स होंगे हम उनको इंटर न्यूरॉन्स कहते हैं। वो क्या करते हैं, उसको प्रोसेस करते हैं इन्फॉर्मेशन को और कमांड देते हैं टू द मोटर न्यूरॉन्स। अब जो सिग्नल्स मेरे ब्रेन से जा रहे हैं to my other body parts, effector के पास, जो कि काम करेगा, उस चीज़ को मेंटेन करेगा, तो जिस रास्ते से वो जाएँगे, जो न्यूरॉन्स उसको लेके जाएँगे, उनको हम कहते हैं motor neurons carry information from central nervous system to the muscles and glands. तो ये भी have the three types of neurons. यहाँ पे डायग्राम है न्यूरॉन्स की। Here we have the motor neuron, here we have the sensory neuron और here have the inter neurons. अभी सेंसरी न्यूरॉन्स के आगे रिसेप्टर सेल्स अटैच हैं जो मेरी स्किन्स में होंगे, मेरी बॉडी के अंदर होंगे। जब भी कोई स्टिमुलस आके मुझे अफेक्ट करेगा तो रिसेप्टर सेल्स उसको रिसीव करेंगे और सिग्नल सेंड कर देंगे with the help of sensory neurons to the brain. Brain के पास जाने के बाद वहाँ पे इंटर न्यूरॉन्स मौजूद होंगे जो कि यहाँ से सिग्नल रिसीव करके फर्दर उसको सेंड करेंगे to the motor neurons. Motor neurons उस सिग्नल को लेके जाएँगे मेरी बॉडी पार्ट्स में, जहाँ पे वो कमांड देगा किसको, इफेक्टर्स को। यहाँ पे देखो हमारे पास ये इफेक्टर है, मसल। इफेक्टर को जो कमांड देगा कि अब आप ये फंक्शन परफॉर्म करके इसको मेंटेन करो। Neuroglia support, protects, connects and removes debris from the nervous system. Also called the glial cells, support and protection the neurons. Neurons को एक और स्ट्रक्चर, एक और स्ट्रक्चर होता है जो कि न्यूरॉन्स को सपोर्ट प्रोवाइड करता है, प्रोटेक्शन प्रोवाइड करता है, उसको आपस में कनेक्ट रखता है, और जो डेब्रिस होता है मतलब वेस्टफुल सब्सटेंस होता है न्यूरॉन्स के, उसको रिमूव करता है, उसको हम न्यू-, न्यूरोग्लिया कहते हैं। ऑल्सो उसको हम ग्लियल सेल्स भी कहते हैं। Support and protection of the neurons causes exchange of material between the blood and the neurons. Obviously neurons are present in my body, तो न्यूरॉन्स को भी जो है वो ब्लड की जरूरत पड़ती है फॉर द ऑक्सीजन सप्लाई। तो ऑक्सीजन और ब्लड, ब्लड और न्यूरॉन्स के दरमियान जो एक्सचेंज होता है वो न्यूरोग्लिया सेल्स करवाते हैं। Also from the myelin sheath of the neurons, neurons जो माइलिन शीट होती है वो कौन बनाते हैं, हमारे पास न्यूरोग्लिया बनाते हैं। तो यहाँ पे आपके लेक्चर का फर्स्ट पार्ट कंप्लीट हो गया है सेंट्रल नर्वस सिस्टम का। अगर कोई क्वेरी हो या कोई क्वेश्चन हो तो आप मुझसे फिजिकल क्लास में डिस्कस कर सकते हैं। Thank you.